Hello everyone, welcome to makeup mantra. और कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के पास फिर से हाजिर हूँ एक नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ, जो कि बहुत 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 ज़रूरी है हम सभी के लिए। मेंस हो, वीमेंस हो, गर्ल्स हो, बॉयज़ हो, हर किसी के लिए बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को कि मैं किस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रही हूँ। तो वो है ये प्रोडक्ट, काफ़ी मैजिकल प्रोडक्ट है ये l'oreal का मैजिक रिटच। और इसमें दो शेड अवेलेबल होते हैं, brown, dark brown and black. तो मैंने जो इसमें परचेज किया है वो डार्क ब्राउन परचेज किया है, क्योंकि मुझे ब्लैक कलर इतने अच्छे नहीं लगते, लेकिन जिन्हें जेट ब्लैक पसंद है वो जेट ब्लैक भी इस परचेज कर सकते हैं। और ये कॉस्टली भी नहीं है गाइज, ये टू ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे मिला है। और देन आप इससे twenty five time, twenty five time use कर सकते हो। और फ्रेंड्स, इसमें जो है l'oreal वाले क्लेम करते हैं कि ये ट्वेंटी फाइव टाइम चलेगा, लेकिन जिसके थोड़े बहुत ग्रे हेयर होते हैं उन पे शायद ये ट्वेंटी फाइव टाइम चल जाए, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ग्रे हेयर होंगे तो ये ट्वेंटी फाइव टाइम नहीं चलेगा। मैंने भी इसे यूज करके देखा है। ये डार्क ब्राउन शेड में है तो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होता है। जो ग्रे हेयर है इसमें लगाने के बाद थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट होता है। अगर आप ग्रे हेयर बहुत ज़्यादा है तो आप इसमें ब्लैक कलर ही परचेज करना, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इसे लगाना पड़ता है। और मैं तो यही आपको कहूँगी कि आप इसे जो है पूरा हेयर सेट करने के बाद भी लगा सकते हो। आप जिस तरह से हेयर स्टाइलिंग करना चाहते हो स्टाइलिंग कर लो, उसके बाद आपको जहाँ पे ग्रे हेयर दिख रहे हैं उस जगह पे अगर आप लगाएंगे तो आपको पूरे हेयर में नहीं लगाना पड़ेगा। देन इसमें क्या होता है कि जब तक आप हेयर वॉश नहीं करते हो उतने टाइम तक ये आपके हेयर में रहेगा और ये ट्रांसफ़र भी नहीं होता है। आगे मैंने वीडियो में आपको दिखाया हुआ है, ना ही ये मेरे हैंड में ट्रांसफ़र हुआ है, ना ही ये टिश्यू में ट्रांसफ़र हुआ है। मैं आपको क्लियर वीडियो में दिखाऊंगी।
फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे क्लियर दिखाई दे रहे होंगे कि मेरे हेयर थोड़े थोड़े से ग्रे हैं, कहीं कहीं पे ग्रे हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए, इससे आपको सही जानकारी मिल पाएगी कि प्रोडक्ट सही है या नहीं है। और मैंने यहाँ पे लिया है l'oreal का मैजिक रिटच। देखिए, आपको इसे इतना 10 से 15 सेंटीमीटर की दूरी से लगाना है। अपने फेस को कवर करते हुए लगाइएगा ताकि आपके फेस पे ना आए। और जब आप इसे लगाएंगे तो थोड़ी थोड़ी ठंडी भी महसूस होगी आपको। और जहाँ जहाँ आपके ग्रे हेयर हैं उधर उधर आपको इसे लगाना है, बस थोड़ी दूरी से ही इसे अप्लाई करेंगे और एक ही जगह पे नहीं करना है। जिस तरह से मैं कर रही हूँ हर जगह थोड़ा सा मूव मूव करते हुए, राउंड राउंड करते हुए इसे लगाएंगे। और आप देखिए जिस तरह से ये वाइट टिश्यू है, इस पे इसका कलर आता है, सेम हमारे हेयर पे ऐसे ही आएगा। और ये थोड़ा सा ट्रांसफ़र तो नहीं होता है, लेकिन ये ट्रांसपेरेंट है। देखिए पूरा ब्लैक नहीं हुआ ना, इसी तरह हमारे हेयर भी ट्रांसपेरेंट ही रहेंगे। और अब देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल भी ट्रांसफ़र प्रूफ नहीं है, ये टिश्यू में भी नहीं आएगा। और मैं हल्के हाथों से नहीं कर रही हूँ, ज़ोर ज़ोर से ही कर रही हूँ, लेकिन फिर भी नहीं आया है। और ये देखिए मैं यहाँ फिर से अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मैं सामने में जो थोड़े हैं वहाँ से हेयर थोड़े कम हैं और गैपिंग ज़्यादा दिख रही है, तो उसे ही मैं भर करके आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ।
Then आप ये छोटे से बॉटल में आता है, टीन का बॉटल है, जिस तरह से कि hair spray, hair shiner spray, hair setting spray आते हैं उस तरह से आता है। और then इसमें एक माइक्रो, इसमें जो है नोजल भी है, डिफ्यूजर भी है, आप देख सकते हैं। और ये, ये इसे जो हम यूज करेंगे 10 से 15 सेंटीमीटर की दूरी से हमारे हेयर में यूज करना है। और इसकी जो क्वांटिटी है वो 75 ml product हमें मिलता है और इसका सेल्फ लाइफ 3 इयर्स है। जो भी मेरा ये वीडियो देख रहा है, अगर आप ब्राइड हो या ब्राइड टू बी हो तो आप इसे अपने मेकअप की किट में ज़रूर ज़रूर से ज़रूर एड ऑन करना, क्योंकि होता है ना कि आजकल बहुत ही कम एज में जो हमारे हेयर है वो ग्रे हो जाते हैं। तो अगर आपके ग्रे हेयर हैं तो आप इसे ज़रूर से अपने जो है मेकअप किट में आप इसे रखना, क्योंकि सडनली हमें कहीं बाहर जाना पड़ता है या हम नए नए अभी ब्राइड हैं तो हम वहाँ पे रूट टचअप करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो ये आप कभी भी मेकअप करते समय हल्का सा थोड़ा सा टाइम लगता है, आप इसे स्प्रे कर लो और काफ़ी अच्छा हो जाएगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपके ग्रे हेयर हैं। तो और ये हाउसवाइफ के लिए भी अच्छा है, कॉलेज गोइंग गर्ल्स के लिए भी बहुत अच्छा है, एंड आप वर्किंग हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि हमेशा ठंडी हो उस समय में भी, या सडनली मुझे कोई पार्टी फंक्शन में जाना होता है तो ग्रे हेयर होते हैं और मुझे पता चला कि पार्टी में जाना है या आपके हस्बैंड कहीं से आए, उन्होंने कहा पार्टी में जाना है तो थोड़ा सा अच्छा फील नहीं होता, या तो हम पार्टी में जाना कैंसिल कर देते हैं। तो बस ये टू ट्वेंटी फाइव का प्रोडक्ट, तो बस आपको इसे परचेज करना है और तैयार हो जाना है एक अच्छे से पार्टी में जाने के लिए। तो मैं तो कहूँगी ये मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे नहीं लगा था कि ये वर्क करेगा और जब मैंने इसे देखा था ना तो मुझे इसे लेना था, लेकिन मैं सोच रही थी पता नहीं ये वर्क करेगा या नहीं करेगा, लेकिन मैं बोली नहीं मैं इसे लूँगी और फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और बताऊँगी कि ये वर्क किया कि नहीं। लेकिन फ्रेंड्स मुझे ये बहुत बहुत ही अच्छा लगा है और ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिसके स्कैल्प दिखते हैं। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ बीच में पार्टीशन किया है तो थोड़ा सा गैपिंग है, तो उस जगह पे मैं इसे अप्लाई किया है। तो यहाँ पे जो है दोनों जो साइड में है वो थोड़े से फील हो गए हैं, तो गैपिंग थोड़ा कम दिख रहा है। तो ये उन लोगों के लिए और भी अच्छा है जिनके हेयर जो है उड़ उड़ गए हैं, कहीं कहीं से खाली हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा है ये। और इसे लगाने से पहले आपको इसे अच्छे से सेक करना है और इसे हल्का हल्का स्प्रे करना है, एक ही जगह पे बहुत ज़्यादा स्प्रे नहीं करते जाना है एक ही टाइम में। और इसे जब आप लगाएंगे ना तो आपको थोड़ा थोड़ा ठंडा ठंडा लगेगा, जैसे कि आपने इसे फ्रिज में से रख के निकाल के लगाया है, इस तरह का फील होगा। और फ्रेंड्स मैंने आपको बताया है कि अगर आपके बहुत ज़्यादा ग्रे हेयर हैं तो आप डार्क जो है Dark Brown ना लेके ब्लैक कलर वाला परचेज करना, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बार बार करके करना पड़ता है, तो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रह जाता है हेयर हमारा, जो ग्रे हेयर है थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रह जाता है। अगर आपको ट्रांसपेरेंट Dark Brown कलर पसंद है तो आप इसे परचेज कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहते हो फुल कवरेज दे तो आपको ब्लैक कलर का ही, इसमें जो ब्लैक वाला कलर है वही आपको परचेज करना होगा। लेकिन रूट वगैरह के लिए मैं तो यही कहूँगी कि रूट में अगर अप्लाई करना है तो आप Dark Brown अप्लाई करें और then आपको हेयर में जो अप्लाई करना है, अगर आपके हेयर थोड़े से ज़्यादा इतने इतने दूर में अगर ग्रे हैं, अगर आप उसे कवर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ब्लैक करना ब्लैक करना होगा। Then अगर रूट में सिर्फ करना है तो आप ब्राउन करें, क्योंकि रूट में अगर ब्लैक करेंगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो थोड़ा सा पैची भी लग सकता है, इसलिए। और ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे अप्लाई किया है तो आपको कहीं से भी पैची नहीं लग रहा होगा, आप देख सकते हैं।
उतना पीछे मत दिखाओ, ठीक है इतना।
हाँ हाँ, काफ़ी काफ़ी अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगा। देखिए कहीं से भी नहीं लग रहा है कि हेयर को मैं एक दूसरे में चिपक रहे हैं, बहुत ही अच्छा सेवा। तो मैं इसे तो हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स देने वाली हूँ और आप लोग इसे ज़रूर ज़रूर से परचेज करना। अगर ग्रे हेयर के से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो और आप तुरंत तुरंत कलर नहीं करना चाहते हो, उससे बचना चाहते हो, तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और बहुत ही कम बजट में है, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो मस्ट बाय है गाइस, आप इसे एक बार ज़रूर परचेज करना। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो? अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा होगा, तो please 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 video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और आप लोग जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए, मुझे आपके साथ एंड सबकी काफ़ी ज़रूरत है फ्रेंड्स। Bye bye.